बहुपत की घात Degree of Polynomials किसी बहुपत में कुछ और संख्याएं होती हैं जो बहुपत के पदों में अक्षर संख्या में लिखी होती हैं जैसे 3X की घात 5, रिन, 2X की घात 4, धन, 3X की घात 3, धन 9 इस चार पदी बहुपत में अक्षर संख्या X की घातें क्रमशह 5, 4 और 3 हैं इन में सबसे बड़ी घात 5 है इस इस्थिती में बहुपत 3X की घात 5, रिन, 2X की घात 4, धन, 3X की घात 3, धन 9 की घात Degree of Polynomial 5 है या 3X की घात 5, रिन, 2X की घात 4, धन, 3X की घात 3, धन 9, 5 घात का बहुपत है कुछ और उधारन देखें X का वर्ग धन 3 में बहुपत की घात 2 है X की घात 2, रिन, 2X की घात 7, धन, 3X, रिन, 1 में बहुपत की घात 7 है 5Y में बहुपत की घात 1 है बहुपत X का वर्ग Y, धन, X, Y में बहुपत की घात क्या होगी? पहले पत में x की घात 2 है और y की घात 1 है अता x वरंgy की घात 3 है इसी तरह x की घात 2 है इस प्रकार x की घात 2 y धन xy की घात 3 होगी करके देखें पहला इन बहुपदों में बहुपद की घात ग्याद किजे पहला आठ, दूसरा X गुणित Y गुणित Z तीसरा UV धन UV का वर्ग धन V की घाद 3 दूसरा कुछ बहुपद आप भी लिखिए फिर अपने साथियों से चर्चा कर उनके घाद भी लिखिए अचर बहुपद, constant polynomials अब इस प्रश्ण पर विचार कीजिए क्या 6 भी एक बीजी वेंजक है, क्या 6 एक भुपद भी है ऐसा लगता है कि 6 के साथ कोई अक्षर संख्या नहीं है और वेंजकों के सामान्य उधारन में अक्षर संख्या तो होती ही है तो क्या 6 बीजी वेंजक नहीं है लेकिन क्या 6 को 6 गुणित X की घाज 0 के रूप में लिखा जा सकता है? क्योंकि X की घाज 0 बराबर 1 इसमें अक्षर संख्या X की घाज 0 है 0 एक पूर्ण संख्या है इसलिए 6 गुणित X की घाज 0 या 6 भी एक बीजी वेंजक है और एक पदी बहुपद भी तो ऐसे पद भी जिसमें केवल कोई संख्या हो बीजी वेंजक होते हैं और बहुपद भी ऐसे बहुपद को अचर बहुपद कहा जाता है याने 2, 7, 6, 3, 2, 122 आदी अचर बहुपद हैं क्या आप अचर बहुपद के कुछ औरुधारन बना सकेंगे? बहुपदों का नेरुपद Representation of Polynomials कभी-कभी बहुपद को बार-बार लिखने की आशकता पड़ती है ऐसे में एक बड़े वा लंबे बहुपद को बार-बार लिखना होगा बहुपद को व्यक्त करने का एक और रूप है इस रूप में सिर्फ यह पता चलता है कि वह बहुपद किस अक्षर संख्या में है उसके बारे में और कुछ पता नहीं चलता सवाल के संदर्ब में किन्तु यह समझा जा सकता है कि यह किस बहुपद के बारे में है यदि किसे बहुपत की अक्षर संख्या X है तो उसे हम P of X, Q of X, R of X आदी किसी से भी व्यक्ट कर सकते हैं यदि अक्षर संख्या Y हो तो ऐसे बहुपत को P of Y, Q of Y, S of Y, T of Y आदी से प्रदशित कर सकते हैं कुछ उधारन देखें इसमें P, T, Q आदी के चुनाव का कोई आधार नहीं है किन्तु एक बार इन्हें चुन लिया तो उस सवाल के लिए इसी अक्षर संख्या का उप्योग करेंगे